तो इस वॉलपेपर को आपको सेट करने के लिए सिंपल सा अप्लाई वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। अप्लाई वाले ऑप्शन में क्लिक करते आप होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। वो भाई ओपी यार देख सकते होंगे होम स्क्रीन पर ये सेट हो चुका है। तो देख सकते होंगे अगर मैं यहाँ इस तरफ स्वाइप कर दूँ तो आप यहाँ देख सकते होंगे हमारा यहाँ मोबाइल में हमारा मोबाइल का मॉडल क्या है, हमारा रैम क्या है, हमारे मोबाइल में अभी जो डेट क्या है वो दिखा रहा है, बैटरी परसेंटेज कितना है वो भी दिखा रहा है, यहाँ हमारा कंपास वगैरह और भी बहुत सारे रैम स्टोरेज वगैरह दिखा रहा है, आप देख सकते होंगे। अब मैं अगर इस तरह स्वाइप भी करूँ तो भाई ये नहीं जाएगा, अगर मैं इसे पावर ऑफ करके ऑन करूँ तो भी नहीं जाएगा।
देखा, अगर आप भी अपने मोबाइल में इस तरह live wallpaper लगाना चाहते हैं, आपका डेट टाइम, आपके मोबाइल में कितना रैम यूज हुआ है, आप किस तरफ जा रहे हैं, वो सारा कुछ जानना चाहते हैं, सब कुछ आपके मोबाइल की स्क्रीन पर लाइव शो होगा, आपका बैटरी परसेंटेज कितना है, सारा कुछ जैसा कि आपने देखा है इंट्रो में। सो अगर आप भी इस वॉलपेपर को अपने मोबाइल में लगाना चाहते हैं, आप इसे किसी भी कलर में कर सकते हैं। हम आपको फुल स्टेप बताएंगे कि आप इसका कलर कैसे चेंज कर सकते हैं, इसका सेटिंग कैसे कर सकते हैं और इसे किस तरह अप्लाई कर सकते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। और पावर ऑफ करके ऑन करने पर भी ये वॉलपेपर जो नहीं हटता है जब तक आप इस ऐप को ऑन इंस्टॉल नहीं करते। ये ऐप पांच एमबी का है, तो आपको ऐप का जो नेम है वो वीडियो के एंड में पता चल जाएगा। तो पहले सबसे पहले सेटिंग देख लो, उसके बाद ऐप जाकर डाउनलोड करना, वरना फिर कमेंट करके बोलोगे कि भाई हमने ऐप डाउनलोड कर लिया और हमारा live wallpaper सेट नहीं हो रहा है। इसलिए सबसे पहला बात आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है, सभी सेटिंग को सही सही फॉलो करना है, उसके बाद जाकर ऐप को डाउनलोड करना। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन पर और इस ऐप को कैसे यूज करना है यानी इसका सेटिंग कैसे करना है वो बता देते हैं। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन पर।
जैसे आप इस ऐप को ओपन करेंगे अपने मोबाइल में इंस्टॉल करके आपके सामने कुछ इस तरह का थोड़ा देर लोडिंग होगा। तो मैं आपको बता दूं इस ऐप को आप अपने फ़ोन में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं और इस ऐप का नेम क्या है मैं आपको वीडियो में आगे बता दूंगा, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहना। तो देखिए लोडिंग लेगा, लोडिंग लेने के बाद थोड़ा देर आपके सामने कुछ इस तरह का आ जाएगा। तो देखिए यहाँ आपको जो है सब्सक्रिप्शन लेने को बोलेगा जैसे कि वीआईपी इसके लिए, तो आपको ये नहीं करना है। आपको देखिए नीचे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है और ट्राई लेटेस्ट वर्जन का, यहाँ आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए कुछ इस तरह का आ जाएगा। सबसे ऊपर देखिए आपको मिल रहा है live wallpaper, live wallpaper आपको वहाँ क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल में देखिए कुछ इस तरह का आ जाएगा। देखिए यहाँ टाइम जो है छः तैंतीस, कितना सेकंड है, कौन सा मेरा ओप्पो का कौन सा मॉडल है, अभी मेरा जो मोबाइल है वो किस तरह है, यानी यहाँ कंपास दिखा रहा है, मेरे मोबाइल का रैम कितना है, स्टोरेज कितना है, सारा कुछ यहाँ दिखा रहा है। तो देखिए अब आपको मैं बता देता हूँ कि इसका जो हमारा जो कलर है इसे कैसे चेंज कर सकते हैं। सिंपल सा यहाँ सेटिंग्स वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद फिर आप एप्लीकेशन के अंदर पहुंच जाएंगे। यहाँ देखिए ब्लैक कलर है, वैसे ही ब्लैक रहने देना है, वरना आप अगर बैकग्राउंड के कलर को चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं। मैं सिंपल से यहाँ टेक्स्ट के कलर को चेंज करना चाहता हूँ तो सिंपल यहाँ टेक्स्ट कलर का ऑप्शन है व्हाइट, मैं यहाँ क्लिक करूँगा, व्हाइट है। व्हाइट में क्लिक करने के बाद मुझे यहाँ ब्लू चाहिए, लाइट ब्लू मैं यहाँ सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद बैक करूँगा। बैक करने के बाद आप देख सकते होंगे लाइट ब्लू हो चुका है, बैकग्राउंड जो है वो ब्लैक को ब्लैक है। तो यहाँ आप चाहे तो सेटिंग में फिर से दोबारा जाकर बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं।
या फिर आपका कलर जो है उससे भी आप यहाँ चेंज कर सकते हैं। जैसा कि मैं यहाँ इस कलर को क्लिक करके मैं यहाँ चाहूँ तो चेंज कर सकता हूँ। टेक्स्ट का जो कलर है उससे मैं यहाँ ग्रीन कर लेता हूँ, ग्रीन हो जाएगा। उसके बाद बैकग्राउंड कलर जो है मैं यहाँ ये ब्लू ब्लैक मिसा है तो मैं सिंपली ब्लैक कर लेता हूँ। उसके बाद हम यहाँ बैक बटन के ऊपर एक बार क्लिक करेंगे। आपको बैक बटन में क्लिक करना है, फिर आपके सामने देखिए कुछ इस तरह का आ जाएगा। यहाँ टाइम शो हो रहा है, कितना चार्ज है वो शो हो रहा है, रैम स्टोरेज, यहाँ मेरा जो कंपास है वो भी शो हो रहा है। बाकी आप यहाँ देख सकते होंगे बहुत ही बढ़िया लुक आ रहा है मोबाइल का, एंड्रॉइड वर्जन कितना है वो भी दिखा रहा है। तो इस वॉलपेपर को आपको सेट करने के लिए सिंपल सा अप्लाई वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। अप्लाई वाले ऑप्शन में क्लिक करते आप होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। वो भाई ओपी यार देख सकते होंगे होम स्क्रीन पर ये सेट हो चुका है। तो देख सकते होंगे अगर मैं यहाँ इस तरफ स्वाइप कर दूं तो आप यहाँ देख सकते होंगे हमारा यहाँ मोबाइल में हमारा मोबाइल का मॉडल क्या है, हमारा रैम क्या है, हमारे मोबाइल में अभी जो डेट क्या है वो दिखा रहा है, बैटरी परसेंटेज कितना है वो भी दिखा रहा है, यहाँ हमारा कंपास वगैरह और भी बहुत सारे रैम स्टोरेज वगैरह दिखा रहा है, आप देख सकते होंगे। अब मैं अगर इस तरह स्वाइप भी करूँ तो भाई ये नहीं जाएगा। अगर मैं इसे पावर ऑफ करके ऑन करूँ तो भी नहीं जाएगा। तो एक बार हम इसको हटा के आपको दिखाते हैं। तो हम सिंपल साइड में क्लिक करेंगे और यहाँ से हम हटा देंगे। तो देखिए हटाने के बाद भी ये यहाँ रह चुका है, देख सकते होंगे। अभी मैं यहाँ साइट पर जाकर आपको दिखाता हूँ, देख सकते होंगे नो रनिंग, यहाँ देखिए कोई भी ऐप अभी रनिंग कर, नहीं कर रहा है इसका मतलब है, लेकिन फिर भी ये ऐप जो है ये वर्क कर रहा है। तो इस ऐप का नाम क्या है अब आपको हम बता देते हैं। इस, इस ऐप को आपको अपने फोन में इंस्टॉल करने के लिए सिंपल सा प्ले स्टोर में सर्च करना है digital lock and battery charge. देखिए कुछ इस तरह सर्च करना है digital lock and battery charge, play store में आपको ये ऐप मिल जाएगा। इसका आइकॉन कुछ इस तरह का है, आप यहाँ देख सकते होंगे। तो आप इस ऐप को क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना अपने फोन में, फिर ओपन करके मैंने जो सेटिंग बताया है उस सेटिंग को कर लेना।
सो गाइज उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। बाकी इस ऐप का नाम मैंने आपको शो कर दिया है, आप प्ले स्टोर पर जाकर सर्च करना, आपको एक ऐप टॉप में देखने को मिल जाएगा, आप वहां पर क्लिक करना, इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना। एक और बात, अगर आप अपने यूट्यूब लाइट को इंस्टॉल करना चाहते हैं जो कि एक एमबी से कम का है, प्ले लाइट का बात नहीं कर रहा हूं या फिर यूट्यूब गो का नहीं, अगर आप यूट्यूब लाइट को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां क्लिक करके यूट्यूब लाइट कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं वो जान सकते हैं। तो आप जाकर उस वीडियो को जरूर देखना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिया है।